हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में मैं recovery batch को स्टार्ट करने वाला हूं। मैंने एक पोल डाला था जिस पे बहुत सारे बच्चे एक फरवरी को कहे थे कि भैया चालू करिए, इसलिए आज एक फरवरी को आपको इस वीडियो मिल रहा होगा recovery batch का पहला वीडियो। और मैंने recovery batch का जब आपको बताया था कि स्टार्ट करने वाला हूं, तो मैंने इस वीडियो के जो वीडियो आपकी स्क्रीन पे जो थंबनेल दिख रहा है, इसी वीडियो के मैं नीचे बोला था कि अगर 20 बच्चे अगर मेरे साथ जुड़ जाते हैं, 20 बच्चे अगर comment कर देंगे कि भैया recovery batch चालू करिए BCA 1st year का, हम जो कुछ नहीं पढ़े हैं बेसिक लेवल से मैं पढ़ाऊंगा कि आपका अच्छा से अच्छा नंबर आ सके। तो लगभग उससे अधिक मेरे को प्यार मिला, अभी लगभग 50 से ऊपर comment मेरे को मिल चुका है। तो इसलिए मैंने सोचा कि इस बैच को चालू करता हूं और ज़्यादा से ज़्यादा मैं मेहनत करूंगा, क्योंकि आप लोगों का इतना ज़्यादा प्यार आप लोगों ने दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। और चलिए मैं चालू करता हूं। और आपके लिए मैंने एक प्लेलिस्ट भी तैयार किया हूं। जैसा आप लोग पहले यूट्यूब पर जाएंगे तो recovery batch के लिए एक मैंने प्लेलिस्ट तैयार किया हूं, तो उसको जरूर ज्वाइन करके ही रखिए, आप लोगों को कहीं खोजना ना पड़े कि recovery batch का प्लेलिस्ट कहाँ है। जैसे Chapra Study Point आप लोग सर्च करिएगा तो मेरे चैनल पर जाने के बाद आपको यहाँ पे प्लेलिस्ट दिखता है, ठीक है। तो प्लेलिस्ट पर जाइएगा तो प्लेलिस्ट में देखिए यहाँ पे मैंने एक प्लेलिस्ट तैयार कर चुका हूँ, recovery batch complete BCA first year syllabus 2023, ठीक है। तो इस यहाँ पे डायरेक्ट जाके आप लोग देख सकते हैं जो भी वीडियो आएंगे recovery batch का, आपको इधर उधर खोजने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो चलिए मैं इस वीडियो को कंटिन्यू करता हूँ। सबसे पहले recovery batch में आज मैं आपको क्या क्या पढ़ाने वाला हूँ। Recovery batch को मैंने थोड़ा सा बताया था कि बहुत सारे मेरे पास आ, अपने हाथ से लिखा हुआ हैंड राइटिंग नोट्स भी है और बहुत सारे मैंने टाइप भी करके रखा है, ठीक है। तो उन सभी को मैं एक साथ मर्ज करके एक जगह मिलाकर आपके लिए लाया हूँ। और आज मैं जो भी चीज़ पढ़ाऊंगा, क्योंकि देखो ये bca का एग्जाम है, ठीक है, ये आप लोग टेंथ और ट्वेल्थ का एग्जाम दे नहीं रहे हो कि आप लोग पाँच या छः लाइन लिख के और चले आओगे नंबर मिल जाएगा। यहाँ पे आपको दस क्वेश्चन आते हैं जिसमें से आपको पाँच क्वेश्चन लिखना रहता है, ठीक है। और उस पांचों क्वेश्चन को आपको कम से कम एक क्वेश्चन का आंसर कम से कम मिनिमम चार से पांच पेज में देना रहता है, ठीक है। या कि जैसे दो ए बी करके आता है, ठीक है, बहुत बहुत यूनिवर्सिटी में ए और बी करके क्वेश्चन आता है, तो ए बी करके आएगा तो साढ़े तीन तीन पेज या दो दो पेज आपको देना पड़ता है, उससे कम नहीं, मतलब कम से कम एक क्वेश्चन का आंसर पांच पेज में होना चाहिए। तो यहाँ पे मैं उसी प्रकार से आपको पढ़ाऊंगा कि किस प्रकार आपके लिखना है। जैसे जब इसको मैं कंप्लीट कराऊंगा या जो भी चीज़ मैं पढ़ाऊंगा भी, उसके बाद लास्ट में बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन मैंने लिख के लाया हूं, जो भी टॉपिक पढ़ाऊंगा उससे क्वेश्चन मैं लिख के लाऊंगा कि आपको उसी के साथ साथ मैं एग्जाम का तैयारी भी कराते चलूँ। प्रीवियस ईयर समझो ये क्वेश्चन है तो आपको कहीं इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है। देखो जैसे कि ये लास्ट में आपको दिख रहा है, यहाँ पे मैं क्वेश्चन बहुत सारा लिख के लाया हूँ, जो टॉपिक मैं आज पढ़ाऊंगा उसी से, और ये सभी क्वेश्चन कभी ना कभी एग्जाम में आए हैं किसी न किसी ईयर में, ठीक है। तो चलिए मैं कंटिन्यू करता हूँ।
सबसे पहले हम लोग को जो पढ़ना है बेसिक्स से पढ़ते हैं, कंप्यूटर बेसिक्स, ठीक है, चालू करते हैं। ये भी भी क्वेश्चन है, आता है, ये नहीं सोचिए कंप्यूटर व्हाट इज कंप्यूटर कौन पूछता है, नहीं, एग्जाम में आया है। देखिएगा आप लोग जब नीचे आपको हम कराएंगे, इन क्वेश्चन आपको लगवाएंगे तो इसमें क्वेश्चन ही पूछा है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा है, ठीक है, कि व्हाट इज कंप्यूटर। तो वो कंप्यूटर होता क्या है, तो कंप्यूटर क्या होता है, computer is an electronic device which accept data from users, उसके ऊपर देखो यहाँ पे छूट गया थोड़ा, through input device that processes and produce output. मतलब समझो इसका क्या बोलना चाह रहा है कि कंप्यूटर एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, इसके जगह एपरेटस भी लिख सकते हो डिवाइस के जगह, ठीक है। कंप्यूटर एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, ये तो बहुत बच्चे बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कंप्यूटर का डेफिनेशन। इसके आगे समझो, which accept data from user, जो डाटा हम यूजर से वो लेता है, किसके थ्रू लेता है, इनपुट डिवाइस के through, that process and produce output. उसके बाद क्या करता है, प्रोसेस करता है, और उसके बाद क्या करता है, प्रोड्यूस कर देता है आउटपुट यूजर को। क्लियर हुआ, बहुत इजी है। इसके बाद देखो, which is developed by Charles Babbage, which is developed by Charles Babbage near by nineteen century, ठीक है, किस सेंचुरी में हुआ था, नाइनटीन सेंचुरी में। ये सब चीज जब व्हाट इज कंप्यूटर पूछेगा तो आपको लिखना पड़ेगा, क्योंकि आपको क्या है कि एक दो लाइन लिख के आपको आना नहीं है, आपको तो पेज भरना पड़ेगा। तो और भी इसमें जोड़, और भी इसमें जोड़ सकते हो। जब मैं टॉपिक अभी पढ़ा देता हूँ उसके बाद मैं डिस्कस करूंगा कि कौन सा क्वेश्चन में क्या किस प्रकार से आपको आंसर लिखना है। देखो इनपुट सबसे पहले क्या लेता है कंप्यूटर, इनपुट लेता है यूजर से, उसके बाद प्रोसेस करता है और उसके बाद क्या करता है, आउटपुट हमें दे देता है। क्लियर हुआ। अब देखो ये हो गया कंप्यूटर का डेफिनेशन, ऊपर मैंने कुछ अपने से लिखा था, ये भी चीज है कंप्यूटर का डेफिनेशन में, ये भी ऐड कर सकते हो कि the word computers comes from the word compute means calculation for Oxford dictionary. जो वर्ड है कंप्यूटर ये कहाँ से आया है, कंप्यूट वर्ड से निकाला है, और ये कंप्यूट वर्ड का मतलब मीनिंग क्या होता है, कैलकुलेशन। ये कहाँ से लिया गया था, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी से। ये भी चीज इसमें मेंशन कर सकते हो कंप्यूटर के डेफिनेशन में। इसके आगे देखो, the computer is defined as an automatic electronic apparatus और device for making calculation and controlling operation that are that are expressible in numerical and logical term. ये क्या करता है कंप्यूटर कि कैलकुलेशन करता है किस किस में और किस किस ऑपरेशन में। एक होता है न्यूमेरिकल, एक लॉजिकल टर्म में। ये क्या करता है, कैलकुलेशन करके हमें देता है। जैसे न्यूमेरिकल यहाँ पे क्या होता है, थोड़ा नीचे जाएंगे तो लिखा है देखो न्यूमेरिकल टर्म। न्यूमेरिकल टर्म मतलब होता है कि अर्थमेटिक ऑपरेशन, अर्थमेटिक ऑपरेशन हम लोग मैथ में पढ़े होंगे, जैसे एडिशन हुआ, सब्ट्रैक्शन हुआ, मल्टीप्लिकेशन हुआ, डिवीजन हुआ, ये सब चीज़, ठीक है। तो ये इसमें कैलकुलेशन करके देता है। दूसरा लॉजिकल टर्म में करके देता है। तो लॉजिकल टर्म क्या होता है, रिलेशनल ऑपरेशन को बोलते हैं, जैसे less than, greater than, less than equal to, ये सब चीज़ को, ठीक है। इससे पहले जो ऊपर मैंने बताया सेम वही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है कि it works on IPO mechanism. बहुत बार क्वेश्चन पूछ जाता है कंप्यूटर किस मैकेनिज्म में काम करता है, तो आईपीओ सिंपल है, क्या करता है, इनपुट, प्रोसेस और आउटपुट। देखो यहाँ पे छूट चुका है एक चीज, इनपुट छूटा हुआ है, आई, यहाँ पे आई, वेट एक मिनट, आई, ठीक है, यहाँ पे यही छूटा था। आई से इनपुट, पी से प्रोसेस और ओ से आउटपुट। क्लियर हुआ? हम लोग आगे बढ़े। ये चीज आपको बता दिए कि कंप्यूटर कैलकुलेशन किस में किस में करता है, न्यूमेरिकल टर्म में और लॉजिकल टर्म में। क्या क्या एग्जांपल भी दीजिएगा, जैसे एडिशन में एट प्लस टू अगर करिएगा तो टेन होता है, सब्ट्रैक्शन में अगर करिएगा तो एट माइनस टू करिएगा तो सिक्स होता है। ऐसे ही एग्जाम्पल देके बता सकते हैं कि इस प्रकार से कैलकुलेशन करता है। इसके आगे बढ़िएगा कंप्यूटर। कंप्यूटर क्या होता है कि there are two parts of computer, इसके दो पार्ट्स होते हैं। कौन कौन से? एक होता है हमारा hardware, दूसरा होता है हमारा software, ठीक है। hardware का मतलब क्या होता है? hardware नाम से ही स्पष्ट होता है कि हार्ड, जो चीज हार्ड हो, मतलब all physical components attach with computer are called hardware. मतलब ऐसे फिजिकल कंपोनेंट, फिजिकल कंपोनेंट किसे बोलते हैं? जैसे ये mouse हमारा है, ये क्या है? फिजिकल कंपोनेंट है। keyboard है, फिजिकल कंपोनेंट जो बाहरी से उसमें इंक्लूड किया गया है, ये सब क्या है? फिजिकल कंपोनेंट है जो हार्ड रहते हैं, ठीक है, इसीलिए इनका नाम hardware पड़ा है। एक शब्द में ये भी कह सकते हैं जिसको हम लोग क्या कर सकते हैं, आसानी से छू सकते हैं, देख सकते हैं, ये सब क्या है? hardware है। बचपन में हम लोग डेफिनेशन पढ़, पढ़ते होंगे, बहुत लोग मतलब पढ़े होंगे कि hardware का डेफिनेशन ये सब चीज़, लेकिन आपको क्या लिखना है, all physical components attach with computer are called hardware. मतलब जितने भी हमारे फिजिकल कंपोनेंट है ये सब, इसको क्या बोलते हैं? फिजिकल कंपोनेंट। keyboard को क्या बोलते हैं? फिजिकल कंपोनेंट। स्पीकर को फिजिकल कंपोनेंट। इन सभी को अगर अटैच कर देंगे हमारे कंप्यूटर में तो सब क्या हो जाएंगे? hardware. जैसे इनपुट डिवाइस का अगर बात करें hardware में तो कौन कौन सा इनपुट डिवाइस होता है? keyboard, mouse, स्कैनर, ठीक है। आउटपुट डिवाइस का बात करेंगे तो क्या क्या हो जाएगा? मॉनिटर, प्रिंटर, स्पीकर। प्रोसेसर का बात करेंगे तो CPU, central processing unit. Storage device का बात करेंगे तो RAM, ROM, hard disk, CD, DVD, pen drive. Clear हुआ?
अब हम लोग बढ़ते हैं आगे। यह सब चीज़ को आप लोग लिखते चलिएगा वीडियो को पॉज करके। इसके बाद देखेंगे software क्या होता है। software क्या होता है? Software is the technique of handle the hardware part. Software एक प्रकार का ऐसा टेक्निक है जो हैंडल करता है हमारे hardware पार्ट को। अच्छा, ये सब hardware पार्ट बना दिया गया है, लेकिन अगर software नहीं रहेगा तो ये सब यूज कैसे होगा, काम ही नहीं ना करेगा। तो बिना software के ये सब व्यर्थ है। तो इन सबको हैंडल करने के लिए जिसको बनाया गया उसी को हम लोग क्या कहते हैं, software. ठीक है, एक लाइन में ये भी लिख सकते हो, ये तो एक बोल दिया software is a technique of handle the hardware part. एक और डिफिनीशन है और करके, software is the collection of program for a particular task और गोल। software एक क्या है, कलेक्शन है बहुत सारे प्रोग्राम का, बनाया गया बहुत सारे प्रोग्राम से जो एक पार्टिकुलर काम को, कोई ना कोई काम को करता है। इसके बाद ये प्रोग्राम वगैरह है, ये आपको आगे पढ़ाएंगे। ठीक है, इसके बाद देखिए comparison between computer and human brain. अब ये भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आ जाता है कि कंप्यूटर और Human Brain में क्या अंतर है। ठीक है, तो इसको हम लोग देखते हैं। पहले यहाँ पे थोड़ा सा मैं पैराग्राफ में बताया हूँ और फिर मैं यहाँ पे अपने से लिखा हूँ इसको डिफरेंस बिटवीन, कि ये आसानी से एग्जाम में आएगा तो आप लोग ऐसे लिख सकते हो। देखो द कंप्यूटर, यहाँ से the computer is made by human brain but the computer faster than human brain, so the computer is more powerful machine than the human brain. मतलब ये क्या कह रहा है कि जो कंप्यूटर है वो कौन बनाया है, Human Brain, लेकिन but computer faster than human brain, computer अधिक फास्ट काम करता है Human Brain के तुलना में। ठीक है, ये बोल रहा है। इसके बाद बोल रहा है कि so the computer is more powerful machine than the human brain. Computer more powerful machine है किसके तुलना में, Human Brain के तुलना में। द कंप्यूटर टास्क, यहां से देखो, the computer task no any mistake और not gives any incorrect output. Computer क्या करता है कि कोई भी मिस्टेक नहीं करता है, not gives any incorrect output. अगर एक तरह से ये कहो कि अगर कंप्यूटर को तुम इनपुट अगर दे रहे हो तो अगर सही इनपुट दोगे तो हमेशा वो क्या करेगा, आउटपुट हमें सही देगा, लेकिन अगर गलत इनपुट दोगे तो हमेशा वो क्या करेगा, गलत आउटपुट देगा। मतलब एक प्रकार से वो किस प्रकार से काम करता है, garbage in garbage out. Garbage in garbage out मतलब अगर उसमें गार्बेज दोगे तो आपको गार्बेज देगा, अगर उसमें अगर गार्बेज नहीं दोगे मतलब अच्छा चीज दोगे तो अच्छा आपको देगा, मतलब इनकरेक्ट एरर चीज दोगे तो एरर देगा, सही अगर दोगे इनपुट तो आउटपुट भी सही देगा। वही लिखा है, तो लिखा है computer is have no any tiredness, computer कभी थकता भी नहीं है, ये रियलिटी है। कंप्यूटर पे कितना भी काम करो कभी थकता नहीं है।
इसके आगे देखो, the computer is fully, fully operated by human brain. Computer की क्या फुली कौन ऑपरेट करता है? Human brain. हमारे जरिए कंप्यूटर को फुली ऑपरेट किया जाता है। And the computer is also under human control. लेकिन जो कंप्यूटर है किसके कंट्रोल में रहता है? कंप्यूटर कितना भी बड़ा बन जाए लेकिन किसके कंट्रोल में रहेगा? जब तक यूजर ही नहीं रहेगा तो इसको यूज कौन करेगा? तो हमेशा ये हमारे कंट्रोल में ही काम करता है, ठीक है। अब ये सब चीज़ हो गया, थोड़ा सा इसमें से आप लोग निचोड़ करके आप लोग अपने से बना के पैराग्राफ लिख लीजिएगा। उसके बाद ये सब पॉइंट बाय पॉइंट में इसलिए आपके लिए बात दिया हूँ कि बहुत सारे बच्चे को दिक्कत हो सकता है डिफरेंस बिटवीन लिखने में, तो इसलिए मैं लाया हूँ अच्छे से लिख के। देखो, देखो एक तरफ लिखा हूँ कंप्यूटर और एक तरफ लिखा हूँ Human Brain, ठीक है। अब इन सबको हम डिफाइन करते हैं। सबसे पहले डिफरेंस बिटवीन करते हैं। फर्स्ट पॉइंट देखो क्या लिखना, एक computer works very fast. Computer क्या करता है? बहुत फास्ट काम करता है। लेकिन इसके तुलना में अगर Human Brain को देखा जाए तो human brain can not work as fast as computer. मतलब Human Brain computer के तुलना में मतलब कंप्यूटर उतना फास्ट काम नहीं कर सकते उसके तुलना में, कंप्यूटर के तुलना में क्या कर सकता है कि नहीं? नहीं कर सकता है। तो बस वही पॉइंट लिख देना है। इसके बाद second point, a computer does not make any mistake. Computer कभी भी कोई मिस्टेक नहीं करता है, लेकिन हमारे हम इंसान कभी ना कभी कोई ना कोई छोटा बड़ा मिस्टेक करते रहते हैं हमेशा। तो यही चीज़ सेकेंड पॉइंट में लिख देंगे कि human brain can make mistake, human brain mistake करते रहता है, ठीक है। इसके बाद देखेंगे तीसरा point, a computer does not get tired. यहाँ पे लिख दिए हैं हिंदी में थका हुआ, मतलब कंप्यूटर कभी भी थका हुआ महसूस करता नहीं है। लेकिन हम Human Brain थोड़ा सा काम अभी पढ़ा रहे हैं, थकान महसूस हो रहा है, ठीक है। लेकिन आप लोग का comment किया गया, जो भी comment आप बच्चे किए हैं उसका एनर्जी है कि जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ इतने अच्छे तरीके से, ठीक है। इस वीडियो को भी मैं यही आशा करता हूँ कि आप लोग बहुत ज़्यादा प्यार दीजिएगा कि मैं नेक्स्ट वीडियो इसी एनर्जी के साथ आपके लिए लाऊं। देखो तीसरा पॉइंट क्या है हमारा, Human Brain. तो human brain get tired, human brain हमेशा थका रहता है, थक जाता है कभी ना कभी। चौथा point, computer can store lots of information it never forget. Computer बहुत सारे इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करके रख सकता है बिना कोई फॉरगेट, मतलब बिना डिलीट किए हुए। लेकिन हमारे दिमाग में अगर बहुत सारा अगर डिटेल्स अगर हमारे दिमाग में चल रहे हैं, ये अगर आपको तीन चार नंबर आपको एग्जांपल बताते हैं, आपको तीन चार नंबर हम बता दिए, जैसे एक अपना मोबाइल नंबर बता दिए, एक आपका पापा का मोबाइल नंबर आप अभी याद नहीं किए हो बता दिए, ठीक है, एक और किसी के बता दिए, और दो मिनट बाद आपसे पूछेंगे तो किसी ना किसी के आप भूल जाओगे। लेकिन वही अगर कंप्यूटर को आप तीन गो नंबर बताइएगा उसको आप भूलेगा कभी नहीं भूलेगा। तो वही पॉइंट लिखेंगे यहाँ पे, computer human brain can forget the information store in their mind. Human brain forget कर देता है, मतलब डिलीट कर देता है अपने माइंड से इंफॉर्मेशन को, लेकिन वही कंप्यूटर हमारा नहीं करता है। पांचवा पॉइंट हम लोग क्या लिखेंगे, computer can not takes its own decision. Computer कभी भी अपना डिसीजन स्वयं नहीं लेता है। यहीं पे कंप्यूटर बेचारा क्या होता है, हम लोग बाहुबली बनते हैं कंप्यूटर के सामने, क्या कि ये कितना भी बड़ा बन जाए लेकिन ये अपना डिसीजन स्वयं नहीं ले सकता है, वो हमारे पे निर्भर है।
ऐसे ही Human Brain, Human Brain के लिए कोई निर्भर है? Human brain can take their own decision, human brain खुद अपना डिसीजन ले सकता है। इसके बाद 6 नंबर पॉइंट देखेंगे, computer need electricity to work. Computer को भी एक और आवश्यकता की चीज है, क्या? इलेक्ट्रिसिटी अगर कंप्यूटर को हम लोग नहीं देंगे तो ये क्या काम करेगा? नहीं करेगा, कचरे के समान है। तो ऐसे अगर Human Brain को हम लोग देखेंगे तो Human Brain को कुछ चाहिए, तो human brain do not need electricity to work, human brain को इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत पड़ती ही नहीं है, लेकिन कंप्यूटर को पड़ता है। तो यही सब चीज आपको पॉइंट बना के लिखना है। इसके बाद सातवां पॉइंट अगर हम लोग देखेंगे कि computer does not computer does not need rest after work. Computer कभी भी नहीं कहता है कि हमें बहुत सारा काम कंप्यूटर किया है, कहेगा कि हमको अब सोने दो, अब बहुत हो गया, बस जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ अभी अचानक से यहाँ पे आएगा मैसेज, मैं, मेरा काम हो गया, मेरे को अब नींद आ रहा है, सोने दो। कभी भी ऐसा करता है कंप्यूटर? नहीं करता है। लेकिन यही अगर Human Brain को देखेंगे तो human brain need rest after work, अभी हम काम करेंगे थोड़ा देर, उसके बाद सोने चले जाएंगे, ठीक है। तो यही हमारा सातवां पॉइंट हो जाएगा। आठवां पॉइंट क्या है हमारा, computer has no, computer has no feeling and emotion. Computer में कोई फीलिंग इमोशन नहीं होता है, मतलब उसके अंदर कोई अंदर का कोई फीलिंग इमोशन नहीं, हमारे जैसा है। थोड़ा सा हमारे कोई लड़की को देखते हैं चाहे किसी को देखते हैं तो तुरंत फीलिंग आ जाता है, इमोशन चल जाता है। किसी को रोते हुए देखते हैं तो हम लोग भी रोने लगते हैं, तो हमारे अंदर फीलिंग है और इमोशन है, लेकिन कंप्यूटर के अंदर कुछ नहीं है, ठीक है। एट्थ नंबर में क्या हो जाएगा, human brain has feeling and emotion, ठीक है। एक और एग्जांपल समझो कि जैसे बहुत सारा चीज़ अगर हम कंप्यूटर में कुछ डाल देते हैं, जैसे डाटा डाल दिए कि 300 से ऊपर का नंबर है वो फेल हो जाएगा, ठीक है, उससे कम का होगा तो फेल नहीं होगा। तो सपोज करो कि हाँ, अगर वही चीज़ अगर Human Brain कर रहा है तो देखेगा कि 300 के जो नीचे वो फेल है तो किसी के 299 रहा है, तो बहुत सारे इंसान क्या कर सकते हैं कि 300 बना के उसको पास करा देंगे। लेकिन वही अगर कंप्यूटर में एक बार डाटा डाल दोगे तो क्या करेगा, आप फेल हैं तो फेल कर देगा, उसके अंदर कोई फीलिंग इमोशन नहीं है कि आप क्या है क्या नहीं, ठीक है। तो वही चीज़ था। इसके बाद 9 नंबर क्या था point, computer is fully command basis. वही चीज़ है, कंप्यूटर क्या था, फुली एक कमांड बेसिस है, कमांड देंगे तो ये काम कर रहा है, लेकिन human brain is not command basis, ठीक है। 9 पॉइंट इस प्रकार से हो गया और ऊपर कुछ पैराग्राफ दे दिए हैं, इनसे मिला के क्वेश्चन अगर आता है कि difference between computer and human brain तो आप लोग लिख लीजिएगा। उम्मीद करते हैं कि इससे अच्छा आपको अब कहीं कंटेंट नहीं मिलेगा। इससे आप लोग बना के कम से कम 1.5 पेज में अगर लिख लीजिएगा, क्योंकि ये 9 पॉइंट और वो पैराग्राफ तो बहुत है, ठीक है। 7.5 नंबर का ये भी करके क्वेश्चन आता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी अपलोड है, ठीक है, उसको भी आप लोग चेकआउट करके आप लोग देख सकते हैं। इसी चैनल पे जाइएगा प्लेलिस्ट में तो वहाँ पे bca रिलेटेड वीडियो मिलेगा, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करिएगा तो, तो वहाँ से आप लोग देख सकते हैं, पूरा अवेलेबल है। चलिए अब नेक्स्ट हम लोग क्या देखेंगे, Characteristics of computer. Characteristics मतलब क्या होता है, कंप्यूटर का क्या क्या कैरेक्टर है वो सब देखना है हमें, सभी चीज। जैसे स्पीड, कंप्यूटर का पहला कैरेक्टर क्या होता है, स्पीड। तो computer can Complete any kinds of calculation in a few second, मतलब कंप्यूटर कोई भी कैलकुलेशन कितना जल्दी करता है, एक फ्यू सेकेंड में काम कर देता है। तो वो इसका क्या है, कैरेक्टर है कि बहुत जल्दी काम कर देता है। बिकॉज, क्योंकि computer can, computer can process millions of instruction per second, क्योंकि computer millions of instruction per second ही कर सकता है, ठीक है। तो यही आपका स्पीड हो गया एक कैरेक्टर उसका कंप्यूटर का। दूसरा हो गया एक्यूरेसी, ठीक है। आगे आपको बताते हैं कि किस प्रकार से लिखा जाता है अभी, ठीक है। एक्यूरेसी देखते हैं, पहले पढ़ा देते हैं पूरा टॉपिक। एक्यूरेसी क्या होता है, एक्यूरेसी यहाँ पे एक्यूरेसी मतलब वही कितना आप सही करते हैं कितना गलत करते हैं, उसका एक्यूरेसी आपको बताया गया है। तो computer always gives accurate result, computer हमेशा एक एक्यूरेट रिजल्ट देता है। डिपेंड ऑन इनपुट, वो डिपेंड करता है कि इनपुट कैसा है। अगर इनपुट सही रहेगा तो कंप्यूटर भी आउटपुट सही देगा, अगर गलत इनपुट रहेगा तो कंप्यूटर भी आउटपुट गलत देगा। Each calculation perform by computer is hundred percent correct, computer हमेशा 100% करेक्ट रिजल्ट देता है। जैसा कि ये भी इसमें जोड़ दीजिएगा पैराग्राफ कि थोड़ा सा लंबा हो जाएगा और सही भी है। If the if the input data is wrong, अगर इनपुट डाटा आप गलत देते हैं, then the output will also be error, तो आउटपुट भी हमें क्या दे देगा, एरर दे देगा। That is depend on input computer will work accurate, ये डिपेंड करता है इनपुट पे कि अगर इनपुट सही रहेगा तो कंप्यूटर हमेशा सही रिजल्ट देगा। इसके बाद आता है, आता है वर्साटिलिटी। वर्साटिलिटी क्या होता है? Computer is versatile device because it can perform a variety of task. ये वर्सेटाइल डिवाइस है क्योंकि ये वैरायटी ऑफ टास्क करता है। Today computer are use in our daily life in different field. Today अभी के समय में देखा जाए तो कंप्यूटर हमारे जीवन के हर एक काम में यूज आ रहा है, क्योंकि जैसा पहला अगर पॉइंट देखेंगे तो वेदर फोरकास्टिंग में आता है, teaching पढ़ाने में भी अभी काम आ रहा है मेरे, अभी जैसा आपको पढ़ा रहे हैं लैपटॉप से ही, तो ये भी एक कंप्यूटर है। बैंकिंग सेक्टर में काम आ रहा है, इन रेलवे में काम आ रहा है, तो इसीलिए एक वर्सटिलिटी डिवाइस है, ठीक है। तो ये चीज भी लिख सकते हैं। कितना पॉइंट हुआ, 3 पॉइंट आप लोग लिख दिए। इसके बाद चौथा आप लोग लिखिएगा स्टोरेज। स्टोरेज भी इसके पास है क्योंकि computer has capacity to store very large amount of data. इसके पास कैपेसिटी होता है बहुत सारे डाटा को कैपेसिटी होता है स्टोर करने का। Each has 2 types of memory, ये दो टाइप्स ऑफ मेमोरी होते हैं, the primary and secondary memory. कौन कौन से, एक प्राइमरी और एक सेकेंडरी। प्राइमरी मेमोरी क्या करता है, primary memory store the data for a temporary period of time. Primary memory क्या करता है, टेम्पोररी पीरियड तक डाटा को स्टोर करके रखता है, उसके बाद डिलीट कर देता है। जैसे कोई चीज हम लोग कंप्यूटर को दिए हैं और कुछ समय तक स्टोर किया फिर डिलीट कर देगा, तो वो सब क्या होता है, एक टेम्पोररी होता है, मतलब प्राइमरी मेमोरी में आता है। लेकिन जो चीज़ आप सेव कर देंगे सेकेंडरी मेमोरी में चल जाएगा, तो वो चीज़ डिलीट नहीं होता है, ठीक है। क्योंकि सेकेंडरी मेमोरी में क्या हो जाएगा, जैसे हमारा आ जाएगा क्या सेकेंडरी मेमोरी में एसएसडी हो गया, हार्ड डिस्क हो गया, तो ये सब क्या होता है हमारा सेकेंडरी मेमोरी हो गया। जो एक बार सीडी हो गया, जो एक बार सेव उसमें कर देंगे, जब तक आप डिलीट नहीं करेंगे तब तक डिलीट नहीं होगा। लेकिन कोई आप लोग काम कर रहे हैं वर्ड पे और अचानक से लाइट कट जाता है तो पूरा डाटा डिलीट हो जाता है, मतलब वो कुछ समय तक आपके पास अवेलेबल है, जब तक आप सेव नहीं करेंगे तब तक वो सेकेंडरी मेमोरी में नहीं जाएगा। तो जो आप लोग काम कर रहे थे वो प्राइमरी मेमोरी में है, अगर लाइट करता तो खत्म, तो वो सब हमारा क्या होता है कुछ समय तक रहता है, उसको प्राइमरी मेमोरी कहते हैं। ये सब चीज़ इसलिए लिखा जाता है क्योंकि थोड़ा पॉइंट बढ़े, क्योंकि दो तीन लाइन में आपको लिख के आना नहीं है, आपको तो वहाँ पे पेज भरना रहता है और सटीक भरना है, ये नहीं कि कुछ भी लिख के आ जाना, तो ये सब सही चीज़ है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आप लोग लिखिएगा ऑटोमेटिक। कंप्यूटर क्या है, एक ऑटोमेटिक डिवाइस भी है। Computer can perform its output activity automatically without human interface. मतलब कंप्यूटर क्या करता है, बिना हमारे इन्वॉल्व, मतलब हम इन्वॉल्व नहीं रहते हैं, लेकिन कोई भी काम अगर कंप्यूटर को आप दीजिएगा तो ऑटोमेटिक भी वो प्रोसेस करते रहता है। जब एक बार उसमें आप लोग इनपुट डाल दीजिएगा ये ये काम कंप्यूटर को करना है तो ऑटोमेटिक वो काम करता है, तो इसीलिए उसको ऑटोमेटिक डिवाइस भी बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद आता है डिलीजेंस। डिलीजेंस मतलब होता है लगन, मतलब कंप्यूटर के पास लगन भी है। क्या है लगन? काम करने का। कंप्यूटर कैन वर्क, यहाँ से देखिए, computer can work for hours continuously without creating any error. Computer बहुत सारे घंटे लगातार काम कर सकता है बिना किसी एरर का, बिना किसी गलती का। And computer does not get tired, और कभी वो थकता नहीं है। तो ये सब चीज़ उसका क्या दिखाता है कि वो एक डिलीजेंस है, मतलब एक लगन उसके प्रति है, ठीक है, कंप्यूटर के पास ये चीज़ उसका भी एक कैरेक्टर होता है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है मल्टीटास्किंग। कंप्यूटर के पास एक ये भी कैरेक्टर है मल्टीटास्किंग वर्क करने का, काम करने का। Multitasking is one of the great feature of computer because they can do many task at same time. ये बहुत सारे काम एक ही समय पे कर सकता है, ये एक क्या है, कंप्यूटर का एक फीचर है, ठीक है। तो ये भी एक कैरेक्टर हुआ। जैसे कैलकुलेशन कर रहे हैं और उसी के समय हम म्यूजिक सुन रहे हैं, एडिटिंग भी कर लेंगे एक साथ, ठीक है। ऐसे बहुत सारे काम हम लोग कर सकते हैं, एग्जाम्पल में भी दे दीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है शेयरिंग। शेयरिंग क्या होता है, जैसे कोई भी डाटा को हमको शेयर करना है, जैसे अभी जैसे पीडीएफ को हमको शेयर करना था, हम अपने मोबाइल से तुरंत इसमें कंप्यूटर में शेयर कर दिए, तो ये भी एक क्या है, इसका कैरेक्टर है। तो in computer it's is possible that we can easily share our data from one computer to another. Computer से कंप्यूटर में भी शेयर कर सकते हो, कंप्यूटर से मोबाइल में भी कर सकते हो और कंप्यूटर से पेन ड्राइव से भी कर सकते हो। तो यहाँ पे हमारा कैरेक्टर खत्म होता है कंप्यूटर का। बहुत बार ये क्वेश्चन आता है तो आप लोग आसानी से लिख दीजिएगा। कम से कम जितने कितना पॉइंट दिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ पॉइंट दिए हैं, ठीक है। तो इसी को आप लोग थोड़ा बहुत इसमें और बढ़ा के भी लिख सकते हैं, चाहे इतना भी लिखिएगा तो आपको अच्छा नंबर मिल जाएगा।
इसके बाद नेक्स्ट हमारा पॉइंट आता है basics of applications of computer. मतलब एप्लीकेशन मतलब कहाँ कहाँ कंप्यूटर का यूज है अभी के समय में, तो ये भी क्वेश्चन आता है एग्जाम में। जैसे computer play a role in every field, computer क्या करता है कि एक रोल निभाता है हर एक फील्ड में। जैसे they are use in home, ये हमारे घरों में काम आता है, अभी बिजनेस में काम आता है, एजुकेशन सेक्टर में काम आता है, इसके बाद इंस्टीट्यूशन, ठीक है, कोचिंग सेंटर में काम आता है, research करने का काम आता है, ऑर्गेनाइजेशन research ऑर्गेनाइजेशन में काम आता है, मेडिकल फील्ड में भी काम आता है, गवर्नमेंट ऑफिस में भी काम आता है और इंटरटेनमेंट के लिए भी काम आता है। मतलब ये कंप्यूटर हमारा बहुत सारे फील्ड में काम आता है हमारा, ठीक है। तो यही सब क्या आपको लिखना रहता है किस किस फील्ड में काम आ रहा है, मतलब एप्लीकेशंस ऑफ कंप्यूटर। कितना बार ये क्वेश्चन आता है, बच्चे नहीं समझ पा रहे हैं कि क्वेश्चन पूछ क्या रहा है, तो जहां पे लिखेगा क्वेश्चन के एप्लीकेशन ऑफ कंप्यूटर बताइए, ठीक है, तो वहाँ पे समझिए कि कंप्यूटर का यूज पूछा जा रहा है, कितना जगह पे उसका यूज किया जाता है। तो आपको बहुत सारा पाँच छः पॉइंट बहुत सारे बच्चे इसे लिख सकते हैं। जैसे होम, घर में क्या कंप्यूटर का यूज आता है, पहले होम लिख के उसके बारे में लिख दीजिएगा। तो computer are use at home for several purpose like online bill payment, online bill payment करने का काम आता है, वाचिंग मूवी, मूवी देखने का काम आता है, और शो एट होम, बहुत सारा काम घर का करने का काम आता है, होम ट्यूटोरियल, घर पे पढ़ने, होम, होम ट्यूशन पढ़ते हैं ना बहुत बार, ये सब कोविड में सबसे अधिक हमारे कंप्यूटर काम आया था। प्लेइंग गेम, गेम खेलने का काम आता है, ईटीसी। हाँ, थोड़ा सा ब्रेक ले लेते हैं। <clears throat> चलिए, इसके बाद है मेडिकल फील्ड। मेडिकल फील्ड में क्या क्या काम आता है? Computer are use in hospital to maintain a database of patients. मतलब कंप्यूटर क्या करता है, एक पेशेंट्स का पूरा डाटा उसके पास रहता है कंप्यूटर के अंदर, ठीक है। तो ये मेडिकल फील्ड में काम आता है, उसका हिस्ट्री रखता है, एक्सरे का पूरा हिस्ट्री रखता है, लाइव मॉनिटरिंग करता है, ठीक है, पेशेंट्स का। तो ये सब चीज़ किस में आता है, मेडिकल फील्ड में काम आता है, और भी इसमें आप लोग इंक्लूड कर सकते हैं। इसके बाद है इंडस्ट्री। इंडस्ट्री में कंप्यूटर का क्या यूज होता है? Computer are use to perform several task in industry like managing industry, designing purpose, creating virtual sample product, video conferencing etc, ठीक है। इंडस्ट्री में क्या काम आता है, ये बहुत सारा काम करता है इंडस्ट्री में, मैनेज करता है पूरा हमारे सम काम को, पर्पस को पूरा, किस प्रकार से प्रोडक्ट बेचा जाए, कितना प्रोडक्ट बेचा गया है, कितना सेलिंग हुआ है, ये सब चीज़ कौन इंडस्ट्री में कंप्यूटर को देखा जाता है, कंप्यूटर ही करता है। इसको बैंकिंग सेक्टर में क्या होता है हमारा, the in the banking sector computer are use to store details of customers and conduct transaction such as withdraw and deposit of money through ATM. Banking sector में क्या करता है, कितना पैसा आप निकाले हो, कितना पैसा आप उसमें डाले हो, ये सब, और पूरा एक कस्टमर का डिटेल कौन रखता है, हमारा कंप्यूटर रखता है। तो बैंकिंग सेक्टर में यही सब चीज़ आपको लिखना है।
इसके बाद बिजनेस में क्या काम आता है, तो बिजनेस में आप लोग देखिए, nowadays computer are totally integrated into business. The maintain objective of business to transaction processing with involve transaction with suppliers, employee और कस्टमर। बिजनेस में बहुत सारा काम है कंप्यूटर का, आप लोग खुद बना के भी लिख सकते हो। और मेन ये सब काम है कि इसमें भी ट्रांजैक्शन करना पड़ता है, जो पेमेंट देना पड़ता है, ये सब चीज़ किससे होता है, हमारा कंप्यूटर से होता है। इसमें भी डाटा वगैरह को रखा जाता है। बिजनेस में बहुत सारा डाटा, कितना क्या क्या सेलिंग हुआ, प्रॉफिट में चल रहा है कंपनी की, लॉस में चल रहा है, ये सब बिजनेस का चीज़ कंप्यूटर ही देखता है। एजुकेशन सेक्टर में देखेंगे तो कंप्यूटर का यूज कहाँ कहाँ है, computer are use in education sector through online classes, online class करते हैं कंप्यूटर से, ऑनलाइन एग्जाम भी देते हैं अभी, रिफरिंग ई बुक, मतलब कंप्यूटर पर हम लोग बुक भी पढ़ लेते हैं, और जो बोलते हैं ऑनलाइन हम लोग बुक परचेज करते हैं, ऑनलाइन ट्यूटोरिंग, ठीक है, पढ़ते हैं ऑनलाइन भी। तो यहाँ पे हमारा ये टॉपिक यहाँ पे समाप्त होता है आज का जो recovery batch का। लेकिन लास्ट में जो मैंने आपको बताया था कि जो इस जितने टॉपिक आज पढ़ाए हैं इससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये सात क्वेश्चन मेरे को दिखा था जो बार बार रिपीट करता है और अलग अलग तरीके से। जैसे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपसे पूछा गया है डिफाइन कंप्यूटर, कंप्यूटर को डिफाइन करिए, और उसी में फिर दिया गया व्हाट आर इट्स कैरेक्टर, और इसका क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है ये भी बताइए। तो आपको क्या लिखना है इससे, कम से कम इसको तीन लाइन में लिखना है। तो किस प्रकार से पहला क्वेश्चन का आंसर लिखेंगे बताइए आप, इतना टॉपिक पढ़ा दिए तो देखिए आपको बताते हैं। आपको क्या करना है कि सबसे पहले कंप्यूटर का डिफिनीशन आपको यहाँ पे बताए थे, बताया था ना ये कंप्यूटर का डिफिनीशन, तो इस कंप्यूटर के डिफिनीशन को सबसे पहले लिखिएगा और कुछ इसमें से पॉइंट ले लीजिएगा और कुछ इसमें से ले लीजिएगा, लेके लगभग आधा से अधिक, आधा से थोड़ा सा अधिक पेज आप लोग कंप्यूटर का डिफिनीशन लिख दीजिएगा। उसके बाद आप लिख दीजिएगा कंप्यूटर किस में काम करता है, आईपीओ मैकेनिज्म में, इस आई से इनपुट, पी से प्रोसेस, ओ से आउटपुट। उसके बाद आई से इनपुट का भी डिफिनीशन लिख दीजिएगा, प्रोसेस का भी लिख दीजिएगा, आउटपुट का भी लिख दीजिएगा। सोचिए आपका कितना पेज हो जाएगा। उससे भी नहीं होगा तो उसके बाद इनपुट लिख दिए तो इनपुट का एग्जाम्पल दे दीजिएगा कि ये ये होता है। प्रोसेस का एग्जाम, प्रोसेस का सीपीयू हो जाएगा, सीपीयू के बारे में थोड़ा लिख दिए, आउटपुट का भी कुछ एग्जांपल देकर उसके बारे में एक एक दो दो लाइन उसका एग्जांपल के बारे में भी डिफाइन कर दिए, ठीक है। उसके बाद जब नेक्स्ट आइएगा तो ये चीज़ भी आप लिख दीजिएगा कि कंप्यूटर किस में काम करता है, न्यूमेरिकल टर्म में काम करता है और लॉजिकल टर्म में काम करता है, और इसको भी अच्छे से यहाँ पे लिख सकते हैं डिफिनीशन में ही ये सब चीज़। इसके बाद hardware software भी उसमें इंक्लूड कर सकते हैं, ठीक है, ऐसा नहीं है कि नहीं कर सकते हैं, लेकिन आपको वहाँ पे उसके जगह पे और चीज़ भी लिख सकते हैं आगे आपको। हाँ, उसके बाद डिफिनीशन में ये भी चीज़ लिख सकते हैं कि जो कैरेक्टर आपको बताए हैं तो कैरेक्टरिस्टिक्स तो आप उसमें मेंशन करिएगा ही, साथ में डिफिनीशन में भी कर सकते हैं कंप्यूटर बहुत तेज काम करता है, फास्ट काम करता है। इसके बाद जो कैरेक्टर आपको जो भी चीज़ है डिफरेंस भी तुमने बताया था, इसमें से पॉइंट अब उठा के लिख सकते हो, कभी थकता नहीं है, ये सब क्या होता है कंप्यूटर का डिफिनीशन ही ना है, तो ये सब उसमें इंक्लूड कर सकते हैं। इसे आप एक डेढ़ पेज में कंप्यूटर का डिफिनीशन ही सिर्फ लिख दीजिएगा। इसके बाद था कि डिफरेंस नहीं, इसके बाद कैरेक्टर था, तो कैरेक्टरिस्टिक्स आपको पढ़ाए हैं, बस वहाँ से आपको छाप देना है। ये, ये जो आपको पढ़ाए हैं काफ़ी है, ये तो खुद ही इसको लिखिएगा तो आपका खुद से दो पेज हो जाएगा, तो मतलब एक क्वेश्चन का आंसर आप चार पाँच पेज में लिख दीजिएगा आसानी से।
इसके बाद next question, question number second, what is computer, same वही चीज़ है, discuss computer and human brain. जब एक बार व्हाट इज कंप्यूटर को बता दिए, पूछेगा तो क्या लिखना है, देखिए क्वेश्चन को चेंज कर दिया, यहाँ पे कैरेक्टर उसमें इंक्लूड कर दिया और यहाँ पे आपको क्या इंक्लूड कर दिया, डिफरेंस बिटवीन। तो कंप्यूटर का ये लिख दिया और डिफरेंस बिटवीन आपको बहुत अच्छे से अभी पढ़ाया है, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ से लिख दीजिएगा। सबसे पहले एक पैराग्राफ ऊपर दे दीजिएगा ये, ठीक है, और उसके बाद ऐसे बॉक्स बना के भी आठ आठ नौ नौ पॉइंट लिख दीजिएगा, मतलब डेढ़ से दो पेज में, दो पेज पे तो आराम से इसको भी लिख सकते हैं। और कंप्यूटर का डेफिनेशन दो पेज में, तो चार पेज बहुत है, सफिशियंट है ये क्वेश्चन का आंसर लिखने के लिए। राइटिंग पे थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा, उसके बाद नंबर आपका कोई नहीं रोकेगा अच्छा से। क्वेश्चन नंबर थ्री देखो, हर बार ये क्वेश्चन है, ये मत सोचिएगा कि इजी इजी क्वेश्चन है, नहीं, ये गलत हो जाएगा, ठीक है। ये व्हाट इज कंप्यूटर क्वेश्चन इसलिए पूछा जाता है कि बच्चे को अधिकतर में क्या होता है, दो से तीन लाइन याद रहता है उसके बारे में, और याद तो बहुत रहता है लेकिन वो पता नहीं रहता है कि लिखना कैसे है। तो इसीलिए मैं इस recovery batch को चालू किया हूँ कि शुरू से मैं बताऊंगा जो जो क्वेश्चन पूछा गया, सब क्वेश्चन आया है कभी ना कभी एग्जाम में, और आपके एग्जाम में भी आ सकता है इस बार, तो आपको बताते भी चल रहा हूँ किस प्रकार से लिखना है। तीसरा number question, difference between computer and human brain, normal अभी जो बताएं वहां से लिख दीजिएगा। चौथा क्वेश्चन है हमारा, what is the role of input and output device, क्या रोल होता है इनपुट और आउटपुट डिवाइस का। तो देखो ये आगे भी और आपको बता देंगे, जैसे यहाँ पे इनपुट और आउटपुट डिवाइस का क्या रोल है ये पूछ रहा है, तो इसमें इनपुट आउटपुट डिवाइस हम पढ़ाए नहीं, जैसे यही ना है कि इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस का क्या रोल रहता है। इनपुट डिवाइस हमारा इनपुट लेता है और आउटपुट डिवाइस क्या करता है, प्रोसेस करने के बाद हमें आउटपुट देता है। और इन दोनों का डेफिनेशन आपको आगे पढ़ाएंगे तो दोनों का डेफिनेशन भी लिख दीजिएगा कि इनपुट डिवाइस का डेफिनेशन ये होता है, ये एग्जांपल है, आउटपुट डिवाइस ये काम करता है। मेन उसका वर्क है ना बताना है क्या काम करता है इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस, तो आगे आपको पढ़ाएंगे। ये क्वेश्चन यहाँ पे हम गलती से यहाँ पे दे दिए हैं, ठीक है। आगे ये क्वेश्चन को फिर आपको हम नेक्स्ट वीडियो में जब इनपुट आउटपुट डिवाइस पढ़ाएंगे तो इसका आंसर सहित बताएंगे। तो क्वेश्चन नंबर फाइव हम लोग देखते हैं, explain the various application of computer. Various application मतलब कंप्यूटर का बहुत कहाँ कहाँ यूज है अभी, तो जो अभी तुरंत यहाँ पे पढ़ा है ये वेरियस एप्लीकेशन ऑफ कंप्यूटर्स, यहाँ से आप लोग लिख दीजिएगा, यहाँ ये ऊपर एक लिख दीजिएगा, उसके बाद कहाँ कहाँ यूज है, होम, मेडिकल फील्ड, और इसमें बढ़ा के अपने से भी बहुत सारा चीज़ लिखते हैं, इंडस्ट्री, बैंकिंग, बिजनेस, एजुकेशन, ये चीज़ आप लिख सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स देखो, व्हाट इज सीपीयू, सीपीयू क्या होता है, describe in detail the various unit of CPU with diagram. Various unit, ये चीज़ भी अभी हम आपको नहीं पढ़ाए हैं इस टॉपिक में, ठीक है। तो ये, ये क्वेश्चन एक बार रुकिए, ये मत सोचिएगा ये चीज़ आपको नहीं बताएंगे, ये मैंने गलती से इसमें इंक्लूड कर दिया। क्वेश्चन नंबर सिक्स और क्वेश्चन नंबर फोर नेक्स्ट वीडियो में आपको पढ़ना है, ठीक है। इसमें गलती से मैं इंक्लूड कर दिया हूँ। इन दोनों क्वेश्चन को मैं नेक्स्ट वीडियो में देखिएगा पक्का लिखा हुआ रहेगा और इन दोनों का आंसर मैं बताऊंगा कि सीपीयू का डिफिनीशन इसमें पढ़ाया नहीं हूँ, नेक्स्ट वीडियो में सीपीयू पढ़ाऊंगा तो उसका डिफिनीशन के साथ डायग्राम भी रहेगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन है कि discuss the characteristics of computer. तो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कंप्यूटर को पढ़ा दी है, वही चीज़ आपको लिखना है, ठीक है। तो ये हमारा recovery batch थोड़ा पहला दिन था इसीलिए छोटा सा वीडियो है। और आपको कैसा लगा आप लोग comment करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आप लोग का प्यार अगर मेरे को दीजिएगा, बहुत सारा प्यार बच्चे दे रहे थे, बहुत मेरे खुशी मिला कि comment कर रहे थे भैया जल्दी से recovery batch चालू करिए, बस कर दीजिए, ऐसा ऐसा comment आ रहा था। बहुत दिल को सुकून मिला कि आप लोग इतना चाहते हो मेरे को कि मैं चालू करूँ। तो इसी सब के चलते मैं recovery batch को चालू चालू किया हूँ। और मैं ये सोचा कि मेरे रहते हुए कहीं बहुत सारे वीडियो तो अवेलेबल हैं यूट्यूब पे, लेकिन इतने अच्छे ढंग से कोई आपको नहीं पढ़ाता होगा कि एग्जाम में क्या क्या क्वेश्चन आए हैं, किस प्रकार से लिखना है, ये चीज़ कोई नहीं बताता। मेरे को बहुत परेशानी हुआ था फर्स्ट ईयर में, इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि मेरा जूनियर जो मेरा भाई सब है उन सभी को कोई परेशानी ना हो, इसलिए मैं इस बैच को चालू कर रहा हूँ। मेरे से हो सकता है बहुत सारा मिस्टेक भी हो सकता है, लेकिन अपना बड़ा भाई समझ के माफ़ करना, क्योंकि इंसान से ही कोई ना कोई गलती होता है। हो सकता है कोई कहीं जैसे स्पेलिंग वगैरह में मिस्टेक माइनर रहता है तो कभी ना कभी हो जाता है, ठीक है, लिखने लिखते समय भी तो अपने से भी कर सकते हो। आप लोग bca के स्टूडेंट हो, ठीक है। बहुत बच्चे देखिएगा इसी में एरर भी निकाल के ये कुछ बोलते रहते हैं, ठीक है। तो फालतू जो पढ़ाई पढ़ने वाले होंगे ये अच्छे से पढ़ेंगे। बहुत सारे जो भी मेरे पास अभी सब्सक्रिप सब्सक्राइबर हैं सब पढ़ने वाले हैं, क्योंकि जितने भी बच्चे देखे उस वीडियो को इतना प्यार दिए। बस आप लोग से ये निवेदन है कि अच्छा से अच्छा नंबर आपको लाना है तब मेरा मेहनत सफल होगा। और recovery batch को कंटिन्यू फॉलो करिए और एग्जाम के बाद आप तुरंत आके comment करिएगा भैया मेरा एग्जाम बहुत अच्छा गया, पक्का मैं उम्मीद के साथ कर सकता हूँ। तो वीडियो पसंद आएगा तो प्यार देना अपना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, सबसे अधिक शेयर करो, क्योंकि अभी नया चैनल है तो थोड़ा ग्रो करना है। तो भाई को बस भाई आपको सपोर्ट कर रहा है, फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ा रहा है, तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कर सकते हैं, ठीक है। इतना करिए। मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।